सबसे पहले सबसे तेज हरड़ा डेट में आपका सुवागत है मैं मनोज फोजी आज खेड़ी गाउं के अंदर यह इस्तिति हो चली है कि यहां पर इतना कूड़ा पड़ा हुआ है और नालियों का नालियों का तो कहणा ही क्या है आपको अम दिखाते हैं यहां पर जो कूड राज खतम हुआ है और अमारे जो परसासनी के अधिकारी हैं उनके हाथ में शासन आया है तब से यह गाउं की बुरी हलत है तो यहां पर मेरे साथ कुछ मोजूद आदमी हैं जो गाउं के लंबड़दार हैं और बुजरूग आदमी हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करते ह हैं किस परकार सी यह मामला और कहां कहां इनों निजा के अपनी रिपोर्ट की है लेकिन कोई शुनवाई नहीं हो रिपरसासन की तरफ से बात करनी कोशिश करते हैं यहां पर परसासन में कहीं जालते हैं तो जो रहने वाले की इस बहुत समस्क्रा यहां पर दला हुआ है इसके लिए अपने परसासन में कहीं जा कि किसी को बताने की कोशिश की प्रवाचन साथ आम सरपंज तक बताया और वह उठा लेके तक वह उठा लेके जार महिने इस कच्रे से काफी बिमारियां उत्पन हो सकती है और वैसे भी यहां से निकलना मुश्किल है जो आसपास के घर है वहां पर सोना भी दुरलब हो जयता रात को जैसे आवा चलती है तो सो नहीं पाते ग्रामिन और बार-बार सैक्टरी के संग्यान में डाला गया यह मामला फिर भी कोई कार्य नहीं हो पारा रहा बार-बार सैक्टरी को फोन करते हैं सैक्टरी उठाता नहीं है ऑफने जब से यहां पे जो अपना गाउं का जो सासन आया है गाउं को समालने का जिंब्मा आया है उन्होंने बिल्कुल ली विश्कें से पला जाड रख्या था आमने जो भी है मामला यह हम सज्ञ्ञान में डालने की कोशिश करेंगे और इसे मामला अगर सैक्टरी करि आते हैं ठीक है नहीं तो फिर परशास्टन के विरुद कारवाई होनी चाहिए और हमारा यही कहिए और भी हम बात करने कोशिश करते हैं यहां के जो लंबडार हैं उन से ब यहां से सभी लोगों का आना जणा होता है परसासन के आप भी यहां से आते हैं लेकिन अंदेखा करके निकल जाते हैं यह कारवाई नहीं होगी तब तक एक ग्रावनवासी बोल रहे हैं कि हम चुप चाप नहीं बैठेंगे क्योंकि जो सेक्टरी है वह किसी भी कारिये को करने में खुश नहीं है इन्होंने बार बार खोर्ण करने की कोशिश की इन खोर न हमे अपना पंचैती राज था उसमें कारवाई सही हो रही थी लेगिन जो परसासना आया है अपना अधीकरियों के यह यह यहां पे जो मैं बोलूंगा कि जो पूरा गाउं की जू बाहरा ही है उसके बाद गाउं की बुरी एहलत है और भी अम थोड़़ाट करने कोशिश क करते हैं अपना नाम बताएं जी और समयश्यास है जब से खतंग हुआ है तो हम कंटिनूर चार मेने से पहुंद भी करें शेक्रिस आपको पर कोई पहुंद नहीं करते हैं और यह जब भी बारिश होकती है तो फूरा रफ्सा ब्लोग हो जाता है यह आगे से खुड़ा सा पाणी बैक आता है तो फूरा ब्लोग हो जाता है और यहां पर यह पाइप लेन पाणी दभी होई है तो यह गंदा पाणी अंदर जाता है लोग इसको यूज कर रहें पेने के लिए तो बेमारी होगी और इससे भी बेमारी और बच्चे इदर से निकलते हैं आते-जाबत बहुत गंदी-गंदी चीज़े पढ़ी है निडल वगेरा भी जी सब्सक्रे के अंदर जो भी आजमी तो इसके प्रेशान है यहां पर जो घाए वगेरा होती है वहां इस कच्रे को खा सकती है जिसके अंदर प्रसासन से यही गुजारिश करते हैं कि इसकी तरफ द्यान द याजाए धन्यवाद कि अजया लाजवाद याजाब है अजवाद याज़ लुब याज़ लुब याज़ अजल याज़